पुदीने का पौधा सर्दी के मौसम में सूख जाता है क्योंकि ये पौधा अधिक सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर पाता है। गर्मी के मौसम में इसकी अच्छी ग्रोथ होती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको पुदीने का पौधा दिखा रहा हूँ। पिछले साल मैंने ये पौधा लगाया था और अब कड़कती सर्दी में भी मैंने इस पौधे को बचा लिया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पुदीने के पौधे की कैसे केयर करनी होती है, हम इस पौधे को कई सालों तक अपने गार्डन में कैसे बनाकर रख सकते हैं, सर्दी से बचाने के लिए इस पौधे में हमें क्या-क्या काम करने हैं और कितना इन पौधों में पानी डालना है, क्या खाद या फर्टिलाइज़र डालना है और इनको कहाँ रखना है ताकि ये सर्दी से बचे रहें। वन बाय वन मैं सभी बातें आपके साथ शेयर करूँगा। सर्दी से इस पौधे को बचाने के लिए हमें इसकी लोकेशन का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। हमें इस पौधे को सर्दी से बचाने के लिए एक एक कोने में छायादार लोकेशन में रख देना है। इस बात का भी ध्यान रखें कि इस पौधे को सनलाइट की भी आवश्यकता होती है। एक या दो घंटे की इनडायरेक्ट सनलाइट इस पौधे को मिल जाती है तो इसकी अच्छी ग्रोथ होती रहती है। सर्दी से इस पौधे को बचाने के लिए इंडोर छायादार लोकेशन में रख देते हैं तो भी ये पौधा नहीं बच पाता है क्योंकि इसको सनलाइट भी चाहिए। और जब हम इस पौधे को सनलाइट प्रोवाइड कराने के लिए खुली हवादार लोकेशन में रख देते हैं तो भी ये पौधा सूख जाता है। इसलिए इस पौधे की लोकेशन का हमें विशेष ध्यान रखना पड़ता है, तो ही ये पौधा सर्दी के मौसम में बच पाएगा। सर्दी के मौसम में पुदीने के पौधे की ग्रोथ बहुत ही धीमी हो जाती है। इस पौधे को बचाने के लिए आप इसकी लोकेशन को बार-बार चेंज ना करें। एक बार जहां इसको रख देते हैं वहीं रखा रहने दीजिए। जब कोई पौधा डोरमेंसी में होता है तो हमें उसकी लोकेशन को बार-बार चेंज नहीं करना चाहिए। मैं इस पौधे में हर रोज़ पानी नहीं डालता। इसमें पानी जब ही डालता हूं जब इसके गमले की मिट्टी पूरी तरह से सूख जाती है। सर्दी के मौसम में इस पौधे में पानी का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। आप इसमें अधिक पानी ना डालें क्योंकि सर्दी के मौसम में इसकी मिट्टी जल्दी नहीं सूखती है और हर रोज़ यदि इसमें हम पानी डालते रहेंगे तो ये पौधा सूख सकता है। पुदीने के पौधों में कभी भी खाद डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आप जब एक बार इसकी मिट्टी तैयार करते हैं तो उसी टाइम इसमें खाद या फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। सर्दी के इस मौसम में तो आप इस पौधे में बिल्कुल भी खाद ना डालें। इस पौधे में केवल हफ्ते में एक बार पानी डालिए और इसकी लोकेशन का ध्यान रखिए। इसके अलावा हमें इस पौधे में कुछ भी नहीं करना है। यदि आप मेरी बताई गई इन सब बातों को ध्यान में रख लेते हैं तो आपका पुदीने का पौधा सर्दी के मौसम में भी नहीं सूखेगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.